Hello and welcome to the class. आज हम चैप्टर थर्ड के, जो कि of the duties and liabilities of trustees की बात करता है, उसके हम पढ़ेंगे सेक्शन 21 से लेके सेक्शन 30 तक, क्योंकि पिछली क्लास में हमने सेक्शन 11 से लेकर के और सेक्शन 20 तक पढ़ लिया था। अब हम बात करें सेक्शन 21 से लेकर 30 तक, उसमें हम एक बात सबसे पहले समझेंगे और वो ये कि जो लाइबिलिटीज़ हैं, यानी कि किसकी लाइबिलिटीज़, ट्रस्टी की, ट्रस्टी की लाइबिलिटीज़ और नॉन लाइबिलिटीज़ दोनों के बारे में इन सेक्शंस में बात हुई है। ट्रस्टी की लाइबिलिटीज़ और नॉन लाइबिलिटीज़ दोनों की बात हुई है, जहां पर सेक्शन 23, सेक्शन 24, सेक्शन 27 बात करता है ट्रस्टीज़ की लाइबिलिटीज़ की। वहीं पर सेक्शन 29 और जो है 30 वो भी लाइबिलिटीज़ के बारे में ही है, और सेक्शन 25 और सेक्शन 26 और सेक्शन 28, ये तीनों सेक्शन जो हैं वो बात करते हैं नॉन लाइबिलिटीज़ की। इतनी बात समझ लेने के बाद हम अपने वापस से उसी सेक्शन पे आ जाते हैं जहां पर कि हमने लास्ट क्लास में छोड़ा था। सेक्शन था 21। तो सेक्शन 21 क्या बात करता है? बात करता है mortgage of land pledge to government under act 26 of 1871। इस बात को समझिएगा, बहुत ही सिंपल सी बात है। आगे उन्होंने बोल दिया कि एक सेक्शन की बात ही गवर्नमेंट सेविंग बैंक, ये देखिए इस चीज के बारे में बात हुई है। किस चीज के बारे में? गवर्नमेंट सेविंग बैंक के बारे में बात हुई है। इसमें कह रहे हैं कि जो सेक्शन 20 के प्रोविजन जिसमें इन्वेस्टमेंट की बात हुई थी कि किन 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 सिक्योरिटीज में ट्रस्टी जो होता है वो इन्वेस्ट कर सकता है, तो बोल रहे हैं कि अगर कहीं पर भी ट्रस्टीज ने इन्वेस्टमेंट कर दिया है इस एक्ट के आने से पहले, यानी Indian trust act आने के आने से पहले, अगर किन्हीं चीज़ों पर किन्हीं सिक्योरिटीज़ में ट्रस्टीज इन्वेस्ट कर चुके थे तो वो ये जो सेक्शन है सेक्शन 20 ये इस पे एप्लीकेबल नहीं होगा, उन इन्वेस्टमेंट पे एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके अलावा अगर ट्रस्टीज ने कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी को भी जो कि प्लेज की गई थी एज ए सिक्योरिटीज किसी एडवांस के लिए, किसके under, under land improvement act में कोई सिक्योरिटी रखी थी, कैसी सिक्योरिटी रखी थी जो कि एक इमूवेबल प्रॉपर्टी के तौर पे रखी गई थी, उसके लिए भी, उस पर भी ये एक्ट, ये जो सेक्शन है वो एप्लीकेबल नहीं होगा। और इसके साथ साथ जो ये deposit in government saving bank की बात करी है, इस पे भी ये चीज़ एप्लीकेबल होती है कि अगर थ्री थ्री थाउजेंड से ज़्यादा, तीन हजार से ज़्यादा अगर का कोई डिपॉजिट नहीं है तो उस केस में भी कहाँ पर कि उसमें इसमें इन्वेस्टमेंट हुआ गवर्नमेंट सेविंग बैंक में, तो उस पर भी आ, क्या होगा, ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा। सेक्शन 22 की तरफ बात करते हैं कि बात करता है sale by trustee directed to sell within specified time.
सिंपल सी बात है कि अगर ट्रस्टी को स्पेसिफाई किया गया था ट्रस्ट बनाते हुए ऑथर द्वारा कि आपको जो है इतने टाइम तक जो आपको जो इन्वेस्टमेंट करना है, जो मनी जो आपको मिलेगी ट्रस्ट मनी, उसका इन्वेस्टमेंट इतने टाइम पीरियड तक कर देना है और ट्रस्टी टाइम पीरियड तक इन्वेस्ट नहीं करता, तो उस केस में ट्रस्टी को ऊपर ये बर्डन आ जाएगा कि उसे प्रूव करना पड़ेगा कि क्या रीजन था कि उसने स्पेसिफाइड टाइम में इन्वेस्टमेंट नहीं किया था। देखिए, where a trustee directed to sell within a specified time extend such time, the burden of proving as between himself and the beneficiary that the latter is not prejudiced by the extension lies upon the trustees unless the extension has been authorized by a principal civil court of original jurisdiction. यानी कि अगर उसने स्पेसिफिक टाइम तक कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया जिसके के लिए उसे ट्रस्ट मनी दी गई थी, तो अगर उसने उसको इस चीज़ के लिए कि एक्सटेंशन के लिए civil court of original jurisdiction ने उसको परमिशन दी है, अथोराइज किया है, तो तो ओके है, और अगर नहीं किया है तो उसे बेनिफिशियरी को प्रूव करना पड़ेगा कि क्यों मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया था। देखिए इसमें इलिस्ट्रेशन दिया गया, ए जो है वो बी को एक प्रॉपर्टी बीक्वेथ करता है, यानी बी के नाम पे एक वसीयत लिखता है कि आपको जो है क्या करना है, पाँच साल के अंदर अंदर जो प्रॉपर्टी मैंने बीक्वेथ की है उसको बेचना है और बेचने के बाद उसके जो प्रोसीड्स आएंगे यानी उसके जो मनी आएगा वो सी के बेनिफिट के लिए आपको इन्वेस्ट करना है, अप्लाई करना है। अब क्या होता है, बी को लगता है कि अभी ये जो है जो पाँच साल के बाद जो प्रॉपर्टी की कीमत है वो ठीक नहीं है, तो वो क्या करता है, छः साल बाद उसको बेचता है। अब ये बर्डन सी पूछता है, भाई आपको तो पाँच साल के अंदर अंदर बेचना था, आपने छः साल में क्यों बेची? तो अब ये जो बर्डन है कि भाई मैंने छः साल बाद क्यों बेची, ये बर्डन बी के ऊपर आ जाएगा, उसे प्रूव करना पड़ेगा कि इस वजह से, क्योंकि ये आपके बेनिफिट के लिए था, तो वो किसके ऊपर बर्डन है, बी के ऊपर, कि अगर स्पेसिफाइड टाइम जो पाँच साल का इसने बोला था इसने नहीं बेचा, तो अब इसको प्रूव करना पड़ेगा कि मैंने छः साल बाद क्यों बेचा। सेक्शन 23 पे बात करते हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि सेक्शन 23 जो होता है लायबिलिटी की बात करता है, तो कहता है liability for breach of trust, कि अगर ब्रीच ऑफ ट्रस्ट होती है, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट कैसे होगी? ब्रीच ऑफ ट्रस्ट ऐसे होता है कि जो भी ट्रस्ट के प्रोविजंस थे, जो भी ऑथर ने कहा था उसके अकॉर्डिंग जो ट्रस्टी था उसने काम नहीं किया तो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हो जाएगा। तो उस केस में जो लायबिलिटी बनेगी ट्रस्टी की वो क्या बनेगी, देखिए, Where the trustee commits a breach of trust, he is liable to make good the loss which the trust property or the beneficiary has thereby sustained, unless the beneficiary has by fraud induced the trustee to commit the breach. और इसको देखिएगा, आप एक एक पॉइंट को समझिएगा। और the beneficiary being competent to contract has Without coercion or undue influence having been brought to bear on him, concurred in the breach or subsequently acquiesced therein with full knowledge of the facts of the case and of his right as against the trustee. Now what is it? बोल रहे हैं सिंपल, अगर कोई भी ट्रस्टी ब्रीच करता है ट्रस्ट की तो उसको जो लॉस होगा बेनिफिशियरी को ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करने से, ट्रस्ट को तोड़ने की वजह से जो भी या तो ट्रस्ट प्रॉपर्टी को या बेनिफिशियरी को जो भी लॉस हुआ है वो ट्रस्टी को बियर करना पड़ेगा। लेकिन अगर बेनिफिशियरी खुद ही कोई फ्रॉड कर देता है और उस फ्रॉड के जरिए वो ट्रस्टी को ऐसा काम करने के लिए बोलता है जिसकी की वजह से ब्रीच कमिट हो रही है, यानी ट्रस्ट की कोई जो कंडीशन है उसको तोड़ा जा रहा है, तो उसके लिए जो होगा ट्रस्टी लायबल नहीं होगा। इसके अलावा अगर बेनिफिशियरी खुद competent to contract, I mean capacity है उसके अंदर, तो विदाउट कोर्जन यानी किसी भय के अलावा, भय नहीं था उसके ऊपर, कोई अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं था, उसके बाद बावजूद भी वो ट्रस्टी को फोर्स करता है कमिट करने के लिए ब्रीच, तो और ये जानते हुए कि ट्रस्ट जो फैक्ट क्या है वो क्या क्या इसके जो ट्रस्ट जो है जो उसके फैक्ट्स क्या हैं और राइट्स क्या हैं उसके अगेंस्ट ट्रस्टी के, और उसको जो है फोर्स करता है ब्रीच करने के लिए, तो उसके लिए ब्रीच के लिए बेनिफिशियरी ही लायबल होगा, ट्रस्टी लायबल नहीं होगा। देखिए इन इन सब के अलावा भी ट्रस्टी जो है वो क्या करेगा, वो ब्रीच, एक trustee committing a breach of trust is not liable to pay interest, वो इंटरेस्ट पे करने के लिए लायबल नहीं है। ये भी ध्यान देना, देखिए अगर कोई ट्रस्टी अमाउंट तो उसको पे करनी पड़ेगी, लेकिन वो कोई भी इंटरेस्ट पे करने के लिए लायबल नहीं है, कोई इंटरेस्ट कोई ब्याज लायबल नहीं है वो पे करने के लिए। हाँ, कुछ कंडीशन सेक्शन 23 में बताई कि इन कंडीशंस में उसको इंटरेस्ट ब्याज भी पे करनी पड़ेगी। कौन सी कंडीशंस हैं वो? सबसे पहली कंडीशन तो ये है कि अगर ट्रस्टी को खुद ही ब्याज मिले तो उसको भी ब्याज देनी पड़ेगी। अगर प्रॉपर्टी के कीमत से या प्रॉपर्टी के बेनिफिट से या प्रॉपर्टी को कहीं पे अप्लाई करने के बाद के बाद कोई इंटरेस्ट मिलता है किसको, ट्रस्टी को, तो जो इंटरेस्ट उसे मिला है उसको वो इंटरेस्ट जो होगा जिस अमाउंट में मिला है, जो ब्याज उसे मिली है, जिस दर पे, जिस रेट पे मिला है, वही उसको इंटरेस्ट जो है बेनिफिशियरी को देनी होगी। अगर क्या करता है, अगर जो ट्रस्टी है वो क्या करता है, जो प्रॉपर्टी इन्वेस्ट करनी थी, where the breach consist in unreasonable delay in paying trust money, trust property को देने में वो अनरीजनेबल डिले करता है, मतलब समझ नहीं आ रहा कि उसने क्यों देर करी, तो उस केस में सिक्स परसेंट तक उसे इंटरेस्ट देनी पड़ेगी। और जहां उसे कोई इंटरेस्ट मिलनी थी, ought to have received interest, तो उसने इंटरेस्ट नहीं की but has not done so, तो उसको जो है इंटरेस्ट मिलनी चाहिए थी पर उसने जो इंटरेस्ट नहीं ली, तो उस केस में भी सिक्स परसेंट इंटरेस्ट देनी पड़ेगी। और जहाँ पे मान लिया जाए कि उसको कुछ ना कुछ इंटरेस्ट तो मिला होगा इस प्रॉपर्टी में, तो उस तब भी उसको सिक्स परसेंट इंटरेस्ट देनी होगी। और अगर ऐसा केस जहाँ पर उसको प्रॉपर्टी जो थी वो इन्वेस्ट करनी थी, कहाँ पर, ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करनी थी जहाँ से उसको आनी चाहिए थी हम बोले एक्यूमुलेट हो सकती इंटरेस्ट या फिर डिविडेंड आ सकता था और उसने नहीं किया, तो क्योंकि एक्यूमुलेट होती इंटरेस्ट, डिविडेंड एक्यूमुलेट होता, तो उस केस में कंपाउंडेबल इंटरेस्ट उसको पे करनी पड़ेगी, किसको, ट्रस्टी को, उसी रेट पर जिस रेट पे ऐसा होता, हाफ ईयरली के हिसाब से। और इसी तरीके से अगर वो ट्रस्ट प्रॉपर्टी के प्रोसीड को किसी बिजनेस में लगाना था और उसने तो नहीं लगाया, तो उस केस में भी क्या होगा, उस केस में भी उसे कंपाउंडेबल इंटरेस्ट उसे पे करनी पड़ेगी, या फिर नेट प्रॉफिट मिलने चाहिए थे उसको इस चीज़ से, वो नेट प्रॉफिट उसे पे करने पड़ेंगे। फिर आ जाता है हमारे पास सेक्शन 24। सेक्शन 24 बात करता है no set off allowed to trustee. देखिए no set off allowed to trustee का क्या मतलब है, यहाँ Set-Off की बात हुई है। अब Set-Off हम सीपीसी में पढ़ के आए हैं, अगर अभी तक आपने Set-Off वाली वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक पॉपअप हो रहा है ऊपर, अब वहां से देखिए Set-Off का क्या मतलब होता है। मैं यहाँ उसको डिटेल में नहीं बताने वाली हूँ, अदरवाइज वीडियो लेंदी हो जाएगी। तो Set-Off क्या होता है, Set-Off का मतलब एक कोई बेनिफिट दूसरे कोई हमारे लॉस से हम उसको क्या करते हैं, इक्वल कराने की कोशिश करते हैं। ये हमारे कहाँ पर है मैं बता दूं, नहीं आप लोग खुद मुझे बताइए नीचे लिख के कि कौन से ऑर्डर में Set-Off दिया हुआ है। अब Set-Off की जब हमने बात करी तो कह रहे हैं कि अलाउड नहीं है ट्रस्टी को, ट्रस्टी कोई Set-Off नहीं कर सकते। मीन्स अगर ट्रस्टी ने कोई लॉस करा प्रॉपर्टी को, कोई नुकसान करा और कहीं पर उसने कोई बेनिफिट भी करा था ट्रस्ट प्रॉपर्टी को, तो जो नुकसान करा था उस नुकसान को उस बेनिफिट से वो जो है क्या नहीं कर सकते, Set-Off नहीं करा सकते। मीन्स कोई लॉस कर दिया और फिर कोई गेन कर दिया तो उनको Set-Off नहीं करा सकते। भाई इक्वल कर दो कि मैंने जो है लॉस करा था और ये मैंने गेन कर दिया, इक्वल करा दो, तो ऐसा Set-Off अलाउड नहीं है ट्रस्टी को। फिर ट्वेंटी सेक्शन 25 के साथ आगे बढ़ते हैं। सेक्शन 25 बात करता है non liability for predecessor default. Predecessor मतलब पहले वाला, तो यानी कि अगर अभी बी को ट्रस्टी अपॉइंट किया गया है तो इससे पहले कौन था, इससे पहले ए था। तो अगर ए ने कोई डिफॉल्ट किया और उसके बाद प्रॉपर्टी बी के पास आई एज ए ट्रस्टी, तो बी जो है वो ए के द्वारा किए गए लॉस के लिए लायबल नहीं होगा। सेक्शन 26 पे आगे बढ़ते हैं, ये बात करता है non liability for co trustees default. अब आप इस सेक्शन को और सेक्शन 27 को ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर बात करें हैं को ट्रस्टी की और 27 में भी को ट्रस्टी की ही बात की है। सेक्शन 26 में तो बात करते हैं कि को ट्रस्टी दूसरे के द्वारा किए गए डिफॉल्ट के लिए कब लायबल नहीं होगा, और जो सेक्शन 27 है वो बात करता है कि अगर ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करता है कोई पर्सन, कोई ट्रस्टी, और उसके को ट्रस्टी जो होंगे वो लायबल होंगे।
ये तो बात करते हैं कोई डिफॉल्ट किया है, यानी कोई गलती हो गई है, वहां पर कोई ब्रीच की है ट्रस्ट की, तो किस चीज से रिलेटेड है वो डिफॉल्ट, वो है सेक्शन 13 से रिलेटेड और सेक्शन 15 से रिलेटेड। जहां 13 में हमने प्रोटेक्शन की बात की थी प्रॉपर्टी का और 15 में बात की थी care required for the trust property. तो अगर इन दोनों के प्रोविजन को अफेक्ट करता हुआ कोई को ट्रस्टी जो है कोई डिफॉल्ट करता है, कोई गलती करता है, तो उसके लिए बाकी के को ट्रस्टी जो होंगे वो लायबल नहीं होंगे। पहली बात तो आप ये समझ लीजिए। लेकिन अगर कोई डिक्लेरेशन हुई है, कोई डिक्लेरेशन, कोई एक्सप्रेस चीज बताई गई थी कि हाँ लायबल होंगे या नहीं होंगे, अगर वो ऐसा है तो उसके अकॉर्डिंग चलेगा, और अगर ऐसा नहीं है तो इस सेक्शन के बाद में भी कुछ कंडीशंस बताई गई, ए बी सी, तीन कंडीशन बताई गई कि कब इन सेक्शन में भी को ट्रस्टी लायबल हो सकते हैं। वैसे तो लायबल नहीं होंगे, मगर तीन चीजें बताई कि कब लायबल होंगे। पहली बात उन्होंने बोला कि अगर एक व्यक्ति, जैसे एक से ज्यादा को ट्रस्टी हैं, तो उनमें से एक व्यक्ति क्या करता है, वो ट्रस्ट प्रॉपर्टी जो होती है दूसरे को देता है या दूसरे के के अकॉर्डिंग चल रही होती है, तो वो क्या देखता है, वो देखता ही नहीं है कि दूसरा किस हिसाब से चला रहे हैं, तो उस चीज में इसका भी क्या है, फॉल्ट है और ये भी लायबल है। तो ए तो ये बोलता है, ए प्रोविजन तो हमारी ये बोलता है। दूसरा ये बोलता है कि अगर जो व्यक्ति है, जो को ट्रस्टी है, वो क्या करता है, उसका पूरा पूरा उत्तरदायी बनता था। क्या उत्तरदायी बनता था कि वो इंक्वायरी करता रहे कि जो को ट्रस्टी है वो किस तरीके से काम करे, और वो इंक्वायरी नहीं करता, तो उस केस में भी इसका फॉल्ट बन जाता है। इंक्वायरी ये नहीं करता तो इसका भी इसका फॉल्ट बन जाता है। दूसरी तीसरी केस क्या बोल रहे हैं, बी प्रोविजन हमने पढ़ लिया, ए में तो वो देता ही है खुद और उसको पता है भाई वो दे देता है, हैंड ओवर कर देता है और देखता नहीं कि वो एप्लीकेशन किस तरीके से। दूसरे में उसके द्वारा ये माना जाता था कि उसे इंक्वायरी करनी है बट वो करता नहीं। और तीसरी बात ये बोल रहे हैं कि अगर उसको पता है कि जो ट्रस्टी है, को ट्रस्टी है, वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट कर रहा है तो और वो प्रॉपर केयर नहीं करता ये ब्रीच ऑफ ट्रस्ट को रोकने के लिए, तो उसकी भी उत्तरदायित्व बन जाता है। इस चीज में ये हमने बात करी है। अब इसमें एक मार्जिनल हेडिंग दिया हुआ है जिसमें है joining in receipt for conformity. अब इसमें है अगर एक को ट्रस्टी ज्वाइन कर देता है एक रिसिप्ट को, एक रिसिप्ट को होती है कोई और उसको वो ज्वाइन कर लेता है को ट्रस्टी, तो बाद में क्या होगा, और वो प्रूफ कर देता है कि उसने जो है that he is not receive the same is not answerable but reason of such signature only for loss और misapplication of the property of his co trustee. अगर कोई रिसिप्ट थी, उस रिसिप्ट पे एक को ट्रस्टी के सिग्नेचर हैं और सिग्नेचर के बाद में वो प्रूफ कर दे कि भाई देखो ये सिग्नेचर थे लेकिन मैं इसके लिए आंसरेबल नहीं है, नहीं हूँ मैं इसके लिए आंसरेबल, भले ही मैंने सिग्नेचर किए, तो सिग्नेचर के बाद अगर वो ये चीज़ प्रूफ कर देता है कि मैं लायबल नहीं हूँ, तो वो को ट्रस्टी के द्वारा की गई ब्रीच के लिए लायबल नहीं होगा। फिर 27, जैसे कि मैंने बोला था ये ब्रीच की बात करता है, तो क्या बात करता है कि जो ट्रस्टीज हैं अगर वो क्या करते हैं, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करते हैं, जॉइंटली कमिट करते हैं ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, तो उस केस में क्या होगा, सभी क्या होंगे, लाइबल की लाइबिलिटी कैसी होगी, सेवरल होगी, या one of them by his neglect enables the other, या अगर उनमें से कोई एक अपनी लापरवाही से मतलब अनदेखी की वजह से दूसरों को ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करने के लिए क्या करता है, अलाउ कर देता है, तो भी उस केस में भी सभी के सभी जो होंगे वो क्या होंगे, लॉस के लिए जो होंगे उत्तरदायी होंगे बेनिफिशियरी के लिए। और इसमें भी बहुत सारी चीज़ें बताई गई, इस सेक्शन में बहुत सारी चीज़ें बताई गई, जैसे कि पहली और इम्पोर्टेंट बात ये बताई गई कि कंट्रीब्यूशन कैसे होगा, को ट्रस्टी के बीच में जो लायबिलिटी बनेगी उसका कंट्रीब्यूशन कैसे होगा। कंट्रीब्यूशन इस तरीके से बनेगा कि अगर एक व्यक्ति क्या करता है, देखिए अगर वन वन जो है वो लेस गिल्टी है बाकी सबके द्वारा किए हुए गिल्ट से, और जो देखिए पहली बात तो हमें ये बात मान लेनी है कि अगर जॉइंट कमिट किया है एक व्यक्ति ने ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया तो सभी जो है उसके लिए लायबल है, लेकिन एक व्यक्ति ऐसा है जो इन सब के द्वारा किए हुए लॉस से थोड़ा सा कम जो है वो उसका उसका फॉल्ट बैठता है, तो लेकिन उसने पे तो करा, सब पर करा, तो जिसकी वजह से ज़्यादा नुकसान हुआ था वो उसी ट्रस्टी को बोलेगा, या उसका अगर वो नहीं है तो उसका रिप्रेजेंटेटिव को बोलेगा भाई मुझे इतना बियर करना पड़ा लॉस, अब मुझे जो है पे करो आप, तो करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर किसी एक व्यक्ति की वजह से सबको नुकसान उठाना पड़ा तो सभी बेनिफिशियरी जो होंगे उससे बोलेंगे कि आप जो है हमें जो है क्या करिए, कंट्रीब्यूट कीजिए जो हमें नुकसान करना पड़ा। इस चीज को हमें समझ लेनी है बात को कि सभी जो होंगे वो इक्वली लायबल होंगे, तो इक्वली ही पे करना पड़ेगा जिसका जितना लॉस है। और अगर ऐसा होता है, ये भी देखना जरूरी है कि अगर गिल्टी ऑफ फ्रॉड है तो कंट्रीब्यूशन की बात नहीं आएगी कि आएगी कि अगर इसने फ्रॉड को होने दिया तो फिर ये कंट्रीब्यूशन नहीं मांग सकता। 28 की बात करें तो बात करता है non liability of trustee paying without notice of transfer by beneficiary. देखिए अगर कोई ऐसी बात होती है जैसे beneficiary, when any beneficiary interest becomes vested in another person, अगर बेनिफिशियरी का इंटरेस्ट किसी और व्यक्ति में चला जाता है, वेस्टेड हो जाता है और उस चीज़ के बारे में जो है ट्रस्टी को पता ही नहीं है, तो उस चीज़ जो नुकसान हुआ आने वाले व्यक्ति को, जो व्यक्ति बेनिफिशियरी के प्लेस पे आया है, जो दूसरा व्यक्ति आया है, उसको कोई नुकसान अगर हो रहा है या बेनिफिशियरी को भी कोई नुकसान हो रहा है ट्रस्टी के ना पता होने की वजह से, तो ट्रस्टी वास्तव में उसके लिए लायबल नहीं है। क्यों? क्योंकि उसे पता होना चाहिए कि हाँ आपका जो इंटरेस्ट है वो किसी और व्यक्ति के पास जा रहा है। अगर उसे पता ही नहीं है तो वो किसको डिलीवर करेगा।
सेक्शन 29 पे चलते हैं। यहाँ पर लायबिलिटी बनती है ट्रस्टी की where beneficiary's interest is forfeited to the government. अगर बेनिफिशरी का इंटरेस्ट जो होता है गवर्नमेंट ने ले लिया तो उस केस में लायबिलिटी क्या बनेगी जो ट्रस्टी की? ट्रस्टी की लायबिलिटी क्या बनती है? ट्रस्टी को जो है जो स्टेट गवर्नमेंट डायरेक्ट करती है उसके अकॉर्डिंग ही उसे क्या करना पड़ेगा, ट्रस्ट प्रॉपर्टी का काम करना पड़ेगा। देखिए, trustee is bound to hold the trust property to the extent of such interest for the benefit of such person in such manner as the state government may direct in this behalf. जैसा स्टेट गवर्नमेंट बोलेगी उसको उसी हिसाब से काम करना पड़ेगा। लास्ट चलते हैं indemnity of trustee. Indemnity of trustee का मतलब ट्रस्टी की क्षतिपूर्ति किस तरीके से होगी। देखिए, subject to the provisions of the instrument of trust and section 23 and 26 के प्रोविजन के according trustee shall be respectively chargeable only for such money, stock, fund and security as they respectively actually receive. Simple सी बात है, जितनी जो प्रॉपर्टी, जो स्टॉक, जो फंड, जो सिक्योरिटी ट्रस्टीज ने रिसीव की है वो उन्हीं के लिए आंसरेबल है और बाकी किसी के लिए भी आंसरेबल नहीं है। ना तो किसी बैंकर के लिए वो आंसरेबल है, ना ही वो किसी ऐसी चीज़ के लिए लायबल है जो कि इनसफिशिएंसी की बात करता है, डेफिशिएंसी की बात करता है जो कि उनके हाथ में नहीं थे। वो सिर्फ उन्हीं स्टॉक, उन्हीं फंड और उन्हीं सिक्योरिटी के लिए लायबल है जो कि उन्हें दी गई थी। और ना ही वो किसी इनवॉलेंट्री लॉसेस के लिए, यानी जो कोई उनके द्वारा नहीं किया गया या उनके द्वारा जानबूझ के नहीं किया गया, इनवॉलेंट्री उनकी इच्छा के बिना कोई लॉस हुआ है, उनका कोई उसमें पार्टिसिपेशन नहीं है लॉस में, तो उसमें भी जो है ट्रस्टी जो है लायबल नहीं होंगे। यही सेक्शन 30 बात करता है कि उनको इंडेमनिटी दी गई है, क्षतिपूर्ति दी गई है, इस चीज़ में वो इंडेमनिटी उनको दी गई है। अभी सेक्शन 30 तक कंप्लीट हो गया। Thank you so much for listening, thank you so much for watching. I hope आपको क्लियर होगा। Thanks a lot, keep learning and keep smiling.